कि नमस्कार मैं हूं नंदनी आप देख रहे हैं अदा फुल जड़ी सेंटा क्लोस की कल्पना की बिना क्रिस्मस कत्यहार अधुरा लगता है लाल और सफेद रंग की पोशाक सफेद बात बड़ी बड़ी दाड़ी वाला एक बुज़र और कंधे पर टांगा कित से भरा हुआ संता की एक ऐसी सब कल्पना में आते हैं तो क्या सेंटा क्लोस केवल एक कहानियों में हैं क्रिस्मस के अफसर से पहले चलन है कि घर परिवार या समाज का कोई व्यक्ति भी सेंटा के वीश में बच्चों की बीच गिफ्ट बाढ़ता हुआ नजर आता है लेकिन इसकी शुर संता के नाम की खुशी के दर मनाया जाता है कि सेंटा क्लोस को याद करने का मेडिया है सेंटा क्लोस का सबसे बड़ स्थान दिया गया है फिनलेंड के लोग कथाओं के मताबिक जीजस के गुजरने के करीब 270 से 280 साल के बाद सेंट निकलोज दुनिया में आये रुवानियमी के गाओं में उनका जनम हुआ बच्पन में ही उनके माता पिता गुजर गए थे उनका सारा जीवन ही गरीबी में बीता वहीं वो पले बड़े और उसके बाद उनके मन हमेशा जीजस क्राइस में ही रमा रहता बड़े होकर पहले वैप पादरी बने और उसके बाद बिशप बन गए यिशू की भक्ति में करने के अलावा वे बच्चों से बहुत प्यार करते थे और बच्चों को तोफे देना भी उन्हें काफी पसंद था तोफे देते समय उनकी यही कोशिश रहती थी कि उनके रूप को कोई पहचान ना सके इसके विरात के अंधेरे में तोफे देने निकलते थे सेंटा क्लोस के अस्ते तो यहीं से जुड़ा है और वहीं सेंथ निकलोस के वज़े सही सेंटा क्लोस बच्चों में सबसे ज़्यादा फेवरेट बन गए उनसे जुड़े एक कहानी जो सुनाई जाती है वो दिल को छू लेने वाली है एक कहानी ये भी है कि एक बहुत गरीब पिता थे और उनकी तीन बेटिया थी उनकी शादे करना गरीब पिता के बसकी बात नहीं थी लेकिन सेंट निकलोस को ये बात पता चली तो वह चुप चाप उस घरीब पिता के घर पहुँचे और उनके आंगन में जो जुराबे सूख रही थी उनमें सोने के सिक्के बर कर लोट आए वहीं अगली रात दबनों ने देखा अगले दिन उठकर उससाद में ने देखा कि उसकी जुराबूं में सोने के सिक्के है तो तीनों बेटियों की जिन्द की सेंटा क्लोस सवारी इसे वजय से कृष्मस की में जुराओं टांगने का चलन्ज यहीं से चला ता कि सेंटा क्लोस आएं और उनमें गिफ्ट डाल कर चले जाएं इंडा सेंटे क्लोस अधिकारिक गाउं भी है वहीं रुवैयनियमी नाम का यह दफ्तर भी है जहां के बते पर दुनिया बर के बच्चे और लोग चिठियां बेशते हैं यहां सालों भर बरफ से धका रहता है यहां सेंटा भी रहते हैं जिने आप एक पोस्ट समझ लीजी सेंटा के रूप में रहने वाला यह व्यक्ति इन चिठियों को पढ़ कर इनका ज जुड़े रहें और हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद